Good morning to all. आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को excel का टॉपिक को आगे बताने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने excel सीट पे और सीखते हैं excel का कुछ और फंक्शंस को। आप देख सकते हैं हमारे पास एक डेटा दिया हुआ है। आप लोग इसे एक बार अच्छे से देख लें कि हमारे इस डेटा में क्या प्रॉब्लम है और फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो हमारा सबसे फर्स्ट में जो डेटा टाइप किया हुआ है ये हमारा कैसा है, स्मॉल कैपिटल मिला हुआ है और साथ ही साथ इसके बीच का स्पेस भी बहुत ज़्यादा दिया हुआ है। वैसे सेकंड वाला भी डेटा में भी यही प्रॉब्लम है, इसमें भी क्या है, स्मॉल और कैपिटल दोनों मिला हुआ है और साथ ही साथ इसके बीच का स्पेस भी बहुत ज़्यादा है। वैसे सेकंड वाला डेटा में भी, थर्ड वाले डेटा में भी यही प्रॉब्लम है, इसमें भी हमारा क्या है, स्मॉल कैपिटल मिला हुआ है और इसका बीच का स्पेस भी बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हैं जो भी हमारा डेटा है सारा इसी फॉर्मेट में है। क्या होता है ना कि आप लोग जब इंटरनेट से अपने डेटा को एक्सेस करके लाते हैं या कहीं और से लाते हैं तो हमारा डेटा इस फॉर्मेट में आ सकता है, स्मॉल कैपिटल हो जाता है या तो उसके बीच का स्पेस बहुत ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस डेटा को कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग लगाएंगे ट्रिम का फॉर्मूला। अब ये ट्रिम का फॉर्मूला क्या होता है, ट्रिम का फॉर्मूला क्या करेगा, इसके बीच का अनवांटेड स्पेस, जो ज़्यादा स्पेस दिया हुआ है उसको रिमूव करने का काम करता है। ठीक है, ट्रिम का फॉर्मूला क्या करता है, अनवांटेड स्पेस को रिमूव करने का काम करता है। जो स्पेस इसके ज़्यादा दिया हुआ है, मतलब इस, ये जो जो डेटा हमारा है इसके बीच में जो ज़्यादा स्पेस दिया हुआ है, अगर मुझे इसे रिमूव करना है तो हम लोग लगाएंगे ट्रिम का फॉर्मूला। ट्रिम का फॉर्मूला क्या करता है, आपका जो भी डेटा है अगर उसके बीच में ज़्यादा स्पेस कहीं कहीं हमसे डला गया है तो हम लोग ट्रिम का फॉर्मूला लगा देंगे। ट्रिम का फॉर्मूला क्या करेगा, वो अनवांटेड स्पेस को रिमूव कर देता है। ठीक है, तो आइए ट्रिम का फॉर्मूला लगाते हैं। फॉर्मूला लगाने से पहले इक्वल लगाना कंपलसरी होता है, तो मैं यहाँ पे इक्वल लगाता हूँ। उसके बाद अपने कीबोर्ड से टाइप करूँगा ट्रिम। ठीक है, ट्रिम जैसे मैंने टाइप किया, ट्रिम का फॉर्मूला आ चुका है। फॉर्मूला एक्टिव करने के लिए टैब की प्रेस करेंगे, टैब की मैंने प्रेस किया। उसके बाद हमसे ये क्या मांग रहा है, टेक्स्ट, कि आपका कौन सा टेक्स्ट है जिससे आपको अनवांटेड स्पेस को रिमूव करना है। तो हमारा टेक्स्ट ये वाला है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज किया। ठीक है, आप देख सकते हैं मैं इसको थोड़ा सा, अब मैं इंटर प्रेस कर रहा, तो आप देख सकते हैं जो अनवांटेड स्पेस था वो क्या किया, इसका रिमूव कर चुका है। ठीक है, ये जो बहुत ज़्यादा स्पेस दिया था उसको वो क्या किया, रिमूव कर दिया। अब सेकेंड वाला में हम फिर से लगाते हैं ट्रिम का फॉर्मूला, इक्वल लगाएंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे, ट्रिम।
ट्रिम हमारा आ चुका है। उसके बाद फार्मूला एक्टिव करने के लिए दो स्टेप है, या तो आप ब्रैकेट ओपन करें या तो टैब की प्रेस करें। टैब की मैंने जैसे प्रेस किया तो आप देख सकते हैं हमारा फॉर्मूला एक्टिव हो चुका है। टेक्स्ट बोल रहा, टेक्स्ट हमारा डालने के लिए, तो टेक्स्ट हमारा कौन सा है, ये वाला हमारा टेक्स्ट है। मैं इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज किया और उसके बाद इंटर प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं जो अनवांटेड स्पेस का था उसको वो क्या किया, ट्रिम का फॉर्मूला रिमूव कर दिया है। ठीक है, तो ट्रिम का फॉर्मूला क्या करता है, अनवांटेड स्पेस को रिमूव करने का काम करता है। तो आप लोग जानते हैं कि हम लोग एक फॉर्मूला लगा लेते हैं तो हम लोग फिर क्या यूज़ करते हैं, ड्रैग का यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो ड्रैग बना हुआ है, ये जो यहाँ पे एक छोटा सा डॉट बनता है, मैं आप लोगों को बहुत पहले भी बता दिया कि हम लोग कैसे फॉर्मूला को कॉपी डाउन करते हैं या ड्रैग करने का काम करते हैं। तो यहाँ पे जो छोटा सा प्लस बन रहा है, यहाँ पे जाएंगे तो एक पतला सा प्लस बनता है और इसको ऐसे करके नीचे खींच देते हैं। तो हमारा क्या होता है, फॉर्मूला कॉपी पेस्ट हो जाता है। जैसे मैंने इस पर किया तो कॉपी पेस्ट हमारा फॉर्मूला हो चुका है, सारे से अनवांटेड स्पेस हट चुका है। लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम भी आ चुका है, मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। फिर मैं इसको ठीक करता हूँ, या तो आप क्या, मैं दूसरा स्टेप बताया था, या तो आप अपने पूरे डेटा को सिलेक्ट कर ले, जहाँ पे मेरा फॉर्मूला लगा है वहाँ से पूरे को सिलेक्ट कर ले और फिर कंट्रोल के साथ डी प्रेस करें। कंट्रोल डी कीजिए, या तो फिर आप यहाँ पे जाने के बाद एक छोटा सा प्लस बनेगा, उसको पकड़ के माउस का हम क्या करेंगे, माउस का हमारा जो लेफ्ट क्लिक होता है उसको प्रेस करके ड्रैग कर देंगे, तो हमारा क्या होता है, फॉर्मूला कॉपी डाउन हो जाएगा। या तो आप क्या करेंगे, पूरे को सिलेक्ट कर कर कंट्रोल डी करेंगे। ठीक है, तो जैसे मैंने कंट्रोल डी किया तो वो क्या किया, जो हमारा ये फॉर्मूला इस सेल में लगा था, ये सेल हमारा कैसा था, हाईलाइट किया हुआ था। तो जब हम लोग कॉपी डाउन करते हैं, ठीक है, या ड्रैग करने का काम करते हैं, तो सेल के अंदर जो भी चीज़ होता है, फॉर्मेटिंग क्या हुआ, जैसे इस सेल के अंदर क्या था, हाईलाइट क्या हुआ था, अगर बोल्ड किया हुआ रहता है या इटैलिक किया हुआ रहता है, तो वो सारा कुछ को क्या करता है, ड्रैग करने के बाद अगर फॉर्मूला में कॉपी पेस्ट करते हैं तो सारा कुछ को वो कॉपी पेस्ट कर देता है। आप देख सकते हैं जो हमारा ये सेल था ये कैसा था, हमारा ब्लैंक था, वाइट था, लेकिन इसमें भी वो क्या किया, कलर डाल दिया, क्योंकि यहाँ पे कोई डेटा मिला नहीं है। तो वो क्या किया, फॉर्मूला तो यहाँ पे लग चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ फॉर्मूला तो शो कर रहा, लेकिन यहाँ पे कोई डेटा हमारा नहीं था, इसीलिए वो क्या किया, यहाँ पर सिर्फ उसका फॉर्मेट जो हाईलाइट किया हुआ था उसको वो कलर कर दिया है। ठीक है, तो मुझे ऐसा नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, सिर्फ हमारा जैसे मेरा पहले डेटा था जो यहाँ पे वाइट था, यहाँ पे ब्लैंक था, वैसा ही होना चाहिए। ठीक है, और हमारा जिस सेल में फॉर्मूला लगना है उस सेल में फॉर्मूला भी लग जाना चाहिए। तो मैंने आप लोगों को बताया था, देख सकते हैं मेरा डेटा ऐसा था, अगर मैं इसे ड्रैग करूं तो क्या हो, जहां पे मेरा डेटा हो सिर्फ उसी सेल में वो ठीक हो जाए और ये सेल मेरा जैसा है वैसा ही रहे।
ठीक है, तो मैंने आप लोगों को बताया था पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन, मैंने आप लोगों को बहुत पहले पेस्ट स्पेशल पढ़ा दिया है। ठीक है, आज मैं उसी का यूज़ करूंगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसको पूरे इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अगर सिलेक्ट करके मैं ड्रैग करता हूँ तो देख सकते हैं मेरा क्या हो रहा है हमारे साथ, फॉर्मूला काम कर रहा है, लेकिन ये इसको भी कॉपी पेस्ट कर दे रहा है। ठीक है, और सेल को भी वो क्या कर रहा है, हाईलाइट कर दे रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी सिंपल क्या करूँगा, इसको इस डेटा को कंट्रोल सी से कॉपी करूँगा, हमारा डेटा कॉपी हो चुका है। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, मुझे यहाँ पर पेस्ट करना है, तो मैं इसको पूरे को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से मेरा डेटा है, सेकंड वाला मेरा यहाँ से चालू हो रहा, तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के लिए जब हम लोग पेस्ट स्पेशल ऑप्शन का यूज़ करते हैं तो पेस्ट स्पेशल हमारा कहाँ पे मिलता है, यहाँ पर है हमारा पेस्ट का ऑप्शन। ठीक है, इस पर आप क्लिक करके यहाँ से निकाल सकते हैं पेस्ट स्पेशल का, या तो इसका शॉर्टकट की हमारा क्या है, मैं आपको पहले पेस्ट स्पेशल का शॉर्टकट की बताया था, कंट्रोल ऑल्ट और भी। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पेस्ट स्पेशल का shortcut key control plus alt plus V. ठीक है, ये हमारा क्या है, शॉर्टकट है पेस्ट स्पेशल का। अगर पेस्ट स्पेशल आपको शॉर्टकट यूज़ करना है तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, कंट्रोल ऑल्ट और भी। ठीक है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से हम यहाँ तक, जहाँ तक मेरा डेटा है। ठीक है, सबसे पहले क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे। मेरा कॉपी किया हुआ था नहीं, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया। फॉर्मूला हमारा क्या हुआ, कॉपी हो चुका है। अब मैं क्या करूँगा, इसको सिलेक्ट कर लूँगा जहाँ तक हम मुझे क्या करना है, फॉर्मूला को कॉपी पेस्ट करना है। उसके बाद हम लोग क्या प्रेस करेंगे पेस्ट स्पेशल के लिए, कंट्रोल ऑल्ट और भी, कंट्रोल ऑल्ट और भी। जैसे मैंने कंट्रोल ऑल्ट और भी तीनों एक साथ प्रेस किया तो हमारा पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन आ चुका है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, ऑल पे क्लिक है। ऑल पे क्या होता है कि जो सेल जो आपने सेलेक्ट किया है, कॉपी किया है, उसके अंदर जो भी फॉर्मेटिंग किया है, चाहे वो हाईलाइट क्या हो, बोल्ड क्या हो, इटैलिक क्या हो, या जो भी क्या हो, सारा कुछ को वो क्या करेगा, दूसरे सेल में कॉपी कर देगा। ठीक है, तो मुझे क्या चाहिए, सिर्फ फार्मूला कॉपी पेस्ट करना है, उसके अंदर का मुझे वैल्यू नहीं चाहिए या फॉर्मेट नहीं चाहिए। ठीक है, मुझे सिर्फ क्या चाहिए, फार्मूला चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फार्मूला पे क्लिक करूँगा और यहाँ से ओके बटन। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑल पे क्लिक था, ऑल को मैंने हटाया। अगर सिर्फ आपको वैल्यू चाहिए तो वैल्यू पे क्लिक करेंगे, फॉर्मेट चाहिए तो फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, आपको जो भी चाहिए। ठीक है, मुझे क्या चाहिए, फार्मूला कॉपी पेस्ट करना है, तो मैं फार्मूला पे क्लिक किया और यहाँ से ओके किया।
ठीक है, तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने इसे ओके किया तो हमारा क्या हुआ, सिर्फ फार्मूला कॉपी हो गया, उसके अंदर का फॉर्मेटिंग कॉपी नहीं हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फार्मूला लगा है लेकिन उसके अंदर का फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट नहीं हुआ है। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, पेस्ट स्पेशल का यूज़ करेंगे। ठीक है, अब हमारा क्या हुआ, हमारा डेटा जो था उससे मैंने अनवांटेड स्पेस को तो रिमूव कर लिया। आप देख सकते हैं जो अनवांटेड स्पेस था उसको वो रिमूव कर लिया है। अब यहाँ पे क्या है, हमारा स्मॉल और कैपिटल अभी भी हमारा मिला हुआ है। तो अब हम लोग दूसरा फॉर्मूला लगाएंगे इसमें प्रॉपर का। वो क्या करेगा, हमारा स्मॉल और कैपिटल जो हमारा एक साथ मिला हुआ है उसको वो ठीक कर देगा। तो यहाँ पे आते हैं और अब हम लोग क्या लगाएंगे, प्रॉपर का फॉर्मूला। ठीक है, प्रॉपर क्या करेगा, वो जो स्मॉल कैपिटल होता है उसको वो क्या करेगा, डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है, जैसा हम लोग सेंटेंस टाइप करते हैं उस अकॉर्डिंग वो क्या करेगा, हमारे डेटा को ठीक कर देगा। तो हम लोग क्या यहाँ पे लगाएंगे, प्रॉपर का फॉर्मूला, इक्वल टू प्रॉपर यहाँ पे लिखूंगा मैं। ठीक है, प्रॉपर लिखा मैंने, प्रॉपर का फॉर्मूला आ चुका है। मैं इसको नीचे से सेलेक्ट कर लेता हूँ एरो की से, मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद फॉर्मूला एक्टिव करने के लिए टैब की प्रेस किया। ठीक है, मैंने टैब की प्रेस किया प्रॉपर लिख के। उसके बाद टेक्स्ट बोल रहा हमसे, मान वो टेक्स्ट मांग रहा कि मतलब कौन सा टेक्स्ट को आप प्रॉपर करना चाहते हैं, मतलब वो स्मॉल और कैपिटल रिमूव करके एक अकॉर्डिंग टू सेंटेंस करना चाहते हैं। तो मैं इसको सिलेक्ट किया और ब्रैकेट क्लोज करके इंटर। तो आप देख सकते हैं जैसा एक सेंटेंस लिखा जाता है, जैसे एक टेक्स्ट लिखा जाता है, उस फॉर्मेट में हमारा डेटा आ चुका है, लेकिन इसके बीच का स्पेस वो नहीं हटाया। तो ट्रिम का फॉर्मूला क्या करता है, स्पेस हटाने का काम करता है। मैं ट्रिम का फॉर्मूला लगाया और स्पेस को हटा लूंगा। अभी मैंने आप लोगों को बताया था ट्रिम का फॉर्मूला, उससे आप लोग स्पेस हटा लेंगे और फिर प्रॉपर का फॉर्मूला लगा के हम लोग क्या करेंगे, अपने डेटा को प्रॉपर वे में ले आएंगे। जैसे यहाँ पे क्या था, स्मॉल और कैपिटल मिला हुआ था, जब मैंने प्रॉपर का फॉर्मूला लगाया तो वो क्या किया, हमारा डेटा को अकॉर्डिंग टू सेंटेंस, जैसा हम लोग क्या लिखते हैं, पहला हम लोग हम लोग फर्स्ट क्या लिखते हैं, कैपिटल लिखते हैं, उसके बाद हम लोग क्या लिखते हैं, स्मॉल लिखते हैं। तो यहाँ पे भी क्या किया, पहला लेटर हमारा कैपिटल, फिर उसके बाद स्मॉल, पहला लेटर हमारा कैपिटल और फिर स्मॉल कर दिया है। ठीक है, अब फिर से मुझे फॉर इसको कॉपी पेस्ट करना है, सारे में ये चीज़ अप्लाई हो जाए। अगर मैं यहाँ से ड्रैग करूँगा तो हमारा क्या हो रहा था प्रॉब्लम, वही प्रॉब्लम हमारा यहाँ पर भी होगा। आप देख सकते हैं डेटा तो हमारा अच्छा हो चुका है, ठीक हो चुका है। ठीक है, स्मॉल कैपिटल वाला जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ से। लेकिन वो क्या किया, अंदर का फॉर्मेटिंग भी वो क्या कर रहा है, कॉपी पेस्ट कर दे रहा। तो हम लोग अभी आपको मैंने बताया था कि हम लोग क्या यूज़ करते हैं, पेस्ट स्पेशल का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी से कॉपी किया। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से पेस्ट करना है अपने डेटा पर। यहाँ से मतलब हमारा डेटा टाइप किया हुआ है तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और पेस्ट स्पेशल के लिए क्या टाइप करते हैं हम लोग अपने कीबोर्ड से, कंट्रोल ऑल्ट और भी।
जैसे मैंने कंट्रोल ऑल्ट और भी किया, यहाँ से क्या करेंगे, फॉर्मूला पे कॉपी क्लिक करेंगे, जो हमारा फॉर्मूला लिखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये चीज़ काम कर गया, ठीक है। लेकिन ये क्या था, ये अलग-अलग काम हो रहा था। यहाँ पे क्या मैंने पहले ट्रिम का फॉर्मूला लगाया, फिर डेटा को ट्रिम किया, और फिर मैंने यहाँ पे क्या किया, प्रॉपर का फॉर्मूला लगाया, स्मॉल कैपिटल वाला जो डेटा प्रॉब्लम था मैंने उसको रिमूव किया, ठीक है। मुझे क्या करना है, एक साथ दोनों चीज़ करना है, ठीक है। यहाँ से ऐसे क्या होगा, मुझमें टाइम ज़्यादा लगेगा, एक बार ट्रिम करो, फिर दूसरा बार मैं क्या करूँगा, उसको स्मॉल कैपिटल को रिमूव करूँगा, ठीक है। तो टाइम ज़्यादा लगने वाला है। तो मैं बताने वाला हूँ कि दोनों फार्मूला को हम लोग एक साथ यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। ट्रिम और प्रॉपर का हम लोग एक साथ यूज़ कैसे कर सकते हैं और एक ही सेल में हमारा क्या होगा, डेटा ठीक होके आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लगाएंगे, ट्रिम और प्रॉपर को दोनों को एक साथ फार्मूला लगाएंगे, ट्रिम का भी लगाएंगे और प्रॉपर का भी लगाएंगे। तो हमारा क्या होगा, एक साथ दोनों काम हो जाएगा, अनवांटेड स्पेस भी रिमूव हो जाएगा और साथ ही साथ हमारा जो यहाँ पर स्मॉल कैपिटल वाला जो प्रॉब्लम है, जो हमारा स्मॉल कैपिटल का प्रॉब्लम है, उसको भी वो ठीक कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर मैं फॉर्मूला लगाता हूँ, ठीक है। जैसे मैं इसको रुकिए एक मिनट, मैं इसको थोड़ा ठीक कर लेता हूँ, इसको मैं हटा ही देता हूँ, ठीक है। मैंने इसको ठीक कर लिया, अब आप लोगों को बहुत अच्छे से दिखेगा ये चीज़। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दोनों फार्मूला को एक साथ लगाता हूँ, ठीक है। ट्रिम और प्रॉपर का दोनों को फार्मूला एक साथ लगाते हैं और हमारा एक ही सेल में डेटा क्या होगा, ठीक होके आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इक्वल लगाएंगे, फार्मूला लगाने से पहले इक्वल लगाना कंपलसरी होता है। इक्वल लगाया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या लगाऊंगा, प्रॉपर का फार्मूला लगाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मुझे मैं क्या लगाऊंगा, प्रॉपर। प्रॉपर का हमारा आ चुका है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ टैब के से एक्टिव करके, प्रॉपर का फॉर्मूला। उसके बाद मैं क्या लगाना वाला हूँ, ट्रिम का फॉर्मूला। मैंने यहाँ से ट्रिम टाइप किया और फार्मूला को एक्टिव कर लिया, ठीक है। सबसे पहले क्या लगाया मैंने, प्रॉपर का लगाया। अब प्रॉपर क्या क्यों सबसे पहले लगाया और ट्रिम को उसके अंदर डाला। पहले क्या करना है, मुझे अनवांटेड स्पेस को रिमूव करना है, ठीक है। तो जो ब्रैकेट के अंदर होता है, जैसे मैंने ट्रिम को ब्रैकेट के अंदर रखा है, ठीक है। अब ब्रैकेट के अंदर आपको पता है कि पहले चीज़ ब्रैकेट के अंदर वाला काम होता है, उसके बाद ब्रैकेट के बाहर वाला काम होता है। तो पहले मैं क्या लगाया, ट्रिम का फॉर्मूला। ये ऐसा नहीं है कि अगर ये प्रॉपर फर्स्ट में टाइप किया हुआ है तो पहले प्रॉपर का काम करेगा, पहले प्रॉपर का फॉर्मूला काम नहीं करेगा, पहले हमारा क्या करेगा, ट्रिम का फॉर्मूला काम करेगा, ठीक है।
उसके बाद ट्रिम क्या करेगा, अनवांटेड स्पेस को रिमूव करेगा और उसके बाद फिर प्रॉपर का फॉर्मूला, ये जो हमारा स्मॉल कैपिटल का प्रॉब्लम है उसको वो ठीक करेगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग दो फॉर्मूला लगाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद मैं इस सेल को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट किया, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज किया, ये वाला ब्रैकेट क्लोज किया तो ये किसके लिए था, ये देखिए अब मैंने जैसे इसको हटाता है आप देख सकते हैं। अभी क्या हो रहा है, ये ट्रिम का काम हो रहा है, तो यहाँ पे आपसे मांग रहा था ट्रिम, यहाँ पे लिखा हुआ भी आप देख सकते हैं, और यहाँ पे टेक्स्ट, तो मैंने टेक्स्ट सेलेक्ट किया, ब्रैकेट क्लोज करने बोला था, ब्रैकेट क्लोज किया। अब जैसे मैंने ब्रैकेट क्लोज किया तो आप देख सकते हैं वो ट्रिम के लिए अब बोल रहा है कि ट्रिम आपको मतलब सॉरी प्रॉपर मांग रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, प्रॉपर लिखा हुआ है। अब प्रॉपर में क्या हो रहा है कि प्रॉपर आपको कौन सा टेक्स्ट को करना है, उस टेक्स्ट को डालिए। तो मुझे क्या करना है, जो सी एट है, ये जो हमारा टेक्स्ट है, इसी को मुझे क्या करना है, प्रॉपर भी करना है, ठीक है। मतलब स्मॉल कैपिटल से, मतलब एक प्रॉपर वे में हमारे डेटा को लाना चाहते हैं, ये स्मॉल कैपिटल का जो प्रॉब्लम है इसको दूर करना चाहते हैं, ठीक है। तो इसी डेटा को करना चाहते हैं तो हमें दोबारा से सिलेक्ट करने का जरूरत नहीं है, बस ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, ठीक है। एक बार ब्रैकेट क्लोज किया तो वो ट्रिम का था, दूसरा बार जब ब्रैकेट क्लोज किया तो वो प्रॉपर का बंद हो गया। तो जितना बार आप ब्रैकेट को ओपन करते हैं उतना बार ब्रैकेट को आपको क्लोज करना होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इंटर प्रेस किया तो आप देख सकते हैं एक ही बार में हमारा दोनों फॉर्मूला काम भी कर गया और साथ ही साथ हमारा डेटा एकदम प्रॉपर वे में आ चुका है, ठीक हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये फॉर्मूला मैं लिखा दूंगा आप लोगों को। अगर मैं यहाँ से ड्रैग करता हूँ तो फिर से वही प्रॉब्लम आएगा, मैं अभी आप लोगों को जो बार बार बता रहा था। तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे, पेस्ट स्पेशल का, इसको क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी से कॉपी करूंगा, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आने के बाद कंट्रोल ऑल्ट और भी पेस्ट स्पेशल, और फिर यहाँ से क्या लेते हैं हम लोग, फॉर्मूला, फॉर्मूला पे क्लिक करूंगा और यहाँ से ओके किया। तो आप देख सकते हैं एक ही बार में हम लोगों ने दोनों फॉर्मूला लगा के हम लोग अपने डेटा को ठीक कर चुका हूँ, ठीक है। अब देख सकते हैं ये क्या हो रहा है, इसमें फॉर्मूला कुछ लग चुका है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ भी फॉर्मूला शो कर रहा है, यहाँ पर भी हमारा क्या असल में फॉर्मूला लगा हुआ है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, इस फॉर्मूला को हटाना चाहता हूँ। अब तो मैं कैसे हटाऊंगा फॉर्मूला को, फॉर्मूला तो लग चुका है। अगर मैं यहाँ से फॉर्मूला को जैसे रिमूव करता हूँ, ठीक है, मैंने जैसे मेरा ये डेटा है, मैं यहाँ से फॉर्मूला को हटा देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए फॉर्मूला, इंटर प्रेस किया तो आप देख सकते हैं जो हमारा टेक्स्ट था वो भी गायब हो चुका है, ठीक है। हमारा जो टेक्स्ट था वो भी गायब हो चुका है। जैसे मैं इसको थोड़ा जूम करता हूँ तो आप लोगों को अच्छे से दिखेगा, ठीक है। जैसे मेरा ये वाला है, ठीक है, मैंने इसको सिलेक्ट किया और मैं थोड़ा सा ऊपर जाता हूँ, थोड़ा अच्छे से देखेंगे। मैं इसका फॉर्मूला को हटा देता हूँ, इस सेल का फॉर्मूला को। जैसे ही मैंने फॉर्मूला को हटाया तो आप देख सकते हैं इसका बीच का टेक्स्ट भी वो क्या हुआ, गायब हो चुका है, टेक्स्ट भी नहीं है। फॉर्मूला हटा, टेक्स्ट भी गया।
ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, ये फॉर्मूला को हटाना है। तो कैसे हटाना होगा, आप पूरे डेटा को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद पेस्ट स्पेशल में जाएंगे, पूरे डेटा को सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि मुझे पूरे डेटा में जो फॉर्मूला लगा है मुझे फॉर्मूला नहीं चाहिए, मेरा काम हो चुका है, फॉर्मूला को मैं हटाना चाहता हूँ, ठीक है। मुझे ऐसा नहीं हो कि, कि कोई देख के मुझे बता दे कि अगर आपको कहीं काम करने दिया गया है तो आपको वो देख के बता दिया कौन सा फॉर्मूला लगाया, पता लग जाएगा, ठीक है, कि ये फॉर्मूला लगा के काम किया है। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, फॉर्मूला को हटा देना चाहता हूँ, मैं फॉर्मूला को नहीं रखना चाहता हूँ, सिर्फ मेरा जो टेक्स्ट है मेरा टेक्स्ट ऐसा ही रहे और फॉर्मूला भी मेरा हट हट जाए, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, पूरे को सिलेक्ट कर लूँगा, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे, कॉपी हो चुका है। उसके बाद पेस्ट स्पेशल का जो हमारा बटन था, कंट्रोल ऑल्ट और भी, कंट्रोल ऑल्ट और भी, कंट्रोल ऑल्ट और भी जैसे मैंने प्रेस किया तो यहाँ पे ऑल पे क्लिक है। मुझे क्या चाहिए, सिर्फ वैल्यू चाहिए, जो अंदर का वैल्यू लिखा हुआ है, जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग लिखा है, मुझे सिर्फ ये चाहिए, बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए, इसके अंदर का फॉर्मेट नहीं चाहिए, फॉर्मूला नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, वैल्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ से ओके, ठीक है। अब मैं इसका छोटा करता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा, आप देख सकते हैं फॉर्मूला यहाँ से हट चुका है। यहाँ पे क्या शो कर रहा है, जो लिखा हुआ है टेक्स्ट, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या हुआ, हमारा डेटा काम भी कर गया, हमारा डेटा जो ठीक करना था मैंने डेटा को ठीक भी कर लिया और साथ ही साथ उस फॉर्मूला को भी हटा लिया, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत आसानी से हट चुका है। यहाँ पर पहले यहाँ पे क्या था, फॉर्मूला शो कर रहा था, ठीक है। जैसे मैं कंट्रोल जेड करके मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि मैंने कंट्रोल जेड कर, कर लिया, ठीक है। मैंने कर देता हूँ इसको ठीक, आप देख सकते हैं मैंने इसको हटाया। अभी क्या है, यहाँ पे फॉर्मूला शो कर रहा, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या है, फॉर्मूला शो कर रहा है, लेकिन मैंने क्या किया, इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी से कॉपी किया, फिर उसके बाद पेस्ट स्पेशल के लिए क्या करना है, मुझे पेस्ट भी यहीं पर करना है। अगर कहीं दूसरे जगह करना है तब मुझे क्लिक करके क्या करना होगा, कंट्रोल ऑल्ट कंट्रोल ऑल्ट और भी करना होगा। लेकिन मुझे जहां से मैंने कॉपी किया वहीं पे मुझे पेस्ट करना है। लेकिन पेस्ट कैसे करना है, सिर्फ उसका वैल्यू, अंदर का कोई भी चीज़ नहीं, फॉर्मूला भी नहीं, ठीक है, फॉर्मेट भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो क्या करूंगा, सिलेक्ट कर लूंगा और कंट्रोल सी से कॉपी किया, कंट्रोल ऑल्ट और भी। अब यहां से क्या लेंगे, ठीक है, यहां से हम लोग किस पे क्लिक करेंगे, वैल्यू पे क्लिक करेंगे और ओके। जैसे मैंने क्लिक किया आप देख सकते हैं फॉर्मूला हट चुका है। तो इस स्टेप से हम लोग डेटा को क्या करते हैं, एक प्रॉपर वे में लाते हैं और फार्मूला को रिमूव करते हैं। और कुछ मैंने पेस्ट स्पेशल का भी फंक्शन आप लोग को बता दिया। तो आप लोग इसे प्रैक्टिस करें क्योंकि ये सब बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाले है। जब आप लोग ऑफिस में काम करने जाएंगे, कहीं पर काम करेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि इस टाइप से डेटा बहुत मिलता है, ठीक है, और हम लोग इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। बहुत आसान है, आप देख सकते हैं कितना जल्दी हो गया। एक ही बार अगर दोनों फार्मूला लगाया तो बहुत आसानी से हो गया।
ठीक है, तो इस फार्मूला को आप लोग लिख लें। यहाँ पर दोनों फार्मूला जब मैं लगाता हूँ तो इसको कैसे लगाते हैं इसको लिख लेंगे आप लोग। इसको आप देख सकते हैं यहाँ पे दो फार्मूला को एक साथ, ट्रिम और प्रॉपर को जब हम लोग एक साथ यूज़ करेंगे तो कैसे लिखेंगे। ठीक है, आप लोग इसको लिख लें कहीं पर। ये हमारा हो गया इसका एक साथ, और प्रॉपर का चाहिए तो बस प्रॉपर लिखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉपर लिखा और कुछ नहीं करना, बस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो प्रॉपर हमारा क्या करेगा, स्मॉल कैपिटल का जो प्रॉब्लम था उसको वो ठीक कर देगा। और ट्रिम क्या करता है, अनवांटेड स्पेस को रिमूव करने का काम करता है, ये ट्रिम का है, आप इसे भी लिख लें। ठीक है, ट्रिम लिखना है और अंदर टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है, मतलब जो भी सेल है उसको सेल को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो आप लोग इसे प्रैक्टिस करें, और जिस सीट पे मैं एक्सप्लेन कर रहा, अगर ये सब सीट आपको चाहिए तो मुझे मेल करें या व्हाट्सएप करें या कमेंट करें, तो मैं आप लोगों को भेज दूंगा। अपना वो कमेंट में अपना व्हाट्सअप नंबर डाल देंगे तो मैं आप लोगों को भेज दूंगा ये शीट, तो आप लोग अपने घर पे अच्छे से प्रैक्टिस कर पाएंगे। प्रैक्टिस ज़रूर करें क्योंकि आगे चल के एक्सेल्स बहुत डिफिकल्ट होने वाला है। अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगा, क्योंकि अभी ये बेसिक क्लास चल रहा, फिर इसके बाद हम लोग advance excel पढ़ेंगे। ठीक है, आपको कहीं भी जाने का जरूरत नहीं, कोई कोचिंग मत ज्वाइन कीजिए। ठीक है, मैं जितना बताता हूँ आप बस इतना प्रैक्टिस कीजिए, हंड्रेड परसेंट एक कोचिंग से भी बेटर तरीका में, मतलब बेटर वे में, मतलब एक अच्छा सा आप सीख सकते हैं excel को, एक बेटर excel का एक्सपर्ट बन सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.